हाई फ्रेंज्स आज मैं बहुत सारा स्टोन लेके बैठी हूँ यहाप पे और आप देख सकते हैं कि यह सब ब्लैक है कुछ पिंक भी है यह देखें पिंक स्टोन भी है कि हमें इस टोन का छिप्स निकालना है ने कि यह अपने आप ही है चिप्स निकल रहा है चोड़े है कि हमें निकालना है इसलिए अभी सबी लोगों लोग इसी जदा धियान दे रहे हैं और लोत जारा है बिक साइज स्टोन को तोर के हमें चिप्स निकालना है और इसमें बहुत साड़े लेयर्स है बहुत ही ज्यादा लेयर्स है लेयर होने के कारण हमें चिप्स निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो मैं आपको थोड़ा दिखा दू यह जो नैचरल स्टोन है इसमे प्रेज स्ट्रॉक होता है यह है ब्लैक ब्लैक में बहुत तरह लेयर सा है यह देखिये तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूं और आपको दिखाती हूं कि स्टोन में से लियर्स अच्छे से निकलता है कैसे निकलता है यह और लेड़ी चिप्स किया हुआ है अपने आप में यह देखिए मैं इसको तोरा भी नहीं इस बर मैंने कहा ना ब्लैक का बहुत ही अर्थी वाला स्टॉक है चिप्स अपने आप ही निकल रहा है ज्यादा से ज्यादा अपने अपने में टक्राता है और चिप्स यह देखिए अब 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 कोशिश रहते है कि आप लोगों को सॉप्ट ज्यादा डिमांड में रहता है कि इतने साधे लेयर से इस पे अदर का पाट जो हता है एक दम रिपी ज़े के साव पे तरी यह अंदर का पाट है और इसी ब्लैक स्टोन की से जो पाउडर हमने निकाला है क्रम्बिल निकाला है उसी से हमने स्लेट सॉसर बनाया है उसका टेक्शर भी हम दिखाएंगे और अभी हमारा बहुत सारा ओफ़र चल रहा है स्मोकी पे आप लोग देख सकते हैं वह ओफ़र उसमें आपको बेस प्र यह देखें कितने सारी लियर्स है इसके अंदर वाला पार्थ में बहुत सारी लियर्स होते हैं और जो एकदम बीट वाला पार्थ जो यह है इसमें कि चोठे पीशेस में भी इतने सारी लियर्स है एशच से बड़ा स्टॉन है और मैं एक स्क्वैर्ट स्टॉन को भी तोरूँगी ब्लैक वाला कि इसमें कितना लेयर्स है मुझे देखना है कि कटिंग बाले स्टोन में भी लेयर होते हैं या नहीं है चलिए मैं दिखाती हूं आप लगों को कि देखिए नच्रुल स्टोन ब्लैक का बहुत ओडर है हमारे पास अभी इंग्दम पतला चिप्स निकल गया और एक निकालते हैं कोशिश करते हैं चिप्स निकल जाएगा यहां से यह देखिए प्योर ब्लैक है इस करते हैं इसमें से और एक चिप्स निकल जा सकता है देखते हैं कोशिश एक इंग्स लूचिए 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 इसमें से अगर इसको अच्छो से पकर पापे ना यह देखिए यहां से निकल जाता है इसका उपर का परब हट जाए तो इससे ज्यादा अच्छा स्टॉक कुछ भी नहीं है और यहां पे है पिंक पिंक को एक बार तोटते है अंदर से एकदम प्योर कलर है तो फ्रेंज आप लोग हमारा स्टॉक देख लीजिए स्टॉक देख के फोटो निकाल के हमें ओडर भीजिए और यहां पे कैश अन डेलिवरी नहीं है ओनलाइन पेमेंट है और मैं आपको इसके साथ स्लेट सॉसर का एक छोटा सा वीडियो डाल देतू हूं आप देख लीजिए किसलेट सॉसर का स्टॉक भी हमरे पास अभी कैसा है यह देखिए बहुत ही अच्छा स्टॉक है करें साथ लोग बेजिज़त अडर्ट कर सकते हैं और हाँ इससे आपको हेल पीशू होता है बहुत हेल पीशू होता है मुझे पता है मुझे भी है अगर आप अपने आपके कंट्रोल डख सबते हैं इससे अच्छा कुछ भी नहीं है यह जो स्टॉक आप देख रहे हैं यह स्लेट पेंसल वाला सॉसर का स्टॉक है इससे स्मोकी में है ऐसा और कुछ ऐसा है जो कच्चे मिट्टी जैसा है इसका स्टॉक हमने फिट से बनाना शूरू कर दिया है नौन स्मोकी में वह भी आ जायेगा क्योंकि आप लोगोंको लुग को नौन स्मोकी भी चाहिए होता है यह तीन जो सॉसर अप देख रहे हैं और यह बहुत ही है क्रण्ची वाला है यह सबको हम नहीं देंगे जनको हॉट थे Off क्रण्च चाहिए उनके लिए हम रख रहे हैं क्योंकि ऐसा कस्तमर बहुत है डिलोग मेश को थे यह पखे लेती हूं मैं आपको डीप करके दिखाती हूं मैंने पाने ले लिया है और यह हाफ बेक ख्रीजल स्मोकी में है यह भी स्मोकी में है लेकि कितना अच्छा आठ्थी स्टॉक है फ्रेंज आप लोगों के लिए मैं बहुत सारह स्टॉक बना रही हूं और डे बाई ड कि अच्छे ओफर भी देने की कोशिश में हूँ और यह देखिए यह स्लेट पेंसिल सौसर यह पका हुआ है यह भी पका है लेकिन यह सौप्ट है देखिए पानी एकदम गंदा नहीं कि आप लोग देख सकते हैं तो स्मोकी ऐसा मिलेगा हमारे पास अभी स्टॉप लेकिन य यह अप्ति है तो चलिए अभी के लिए बाए बाए